नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। आज के टाइम में बिकनी पहनना कोई बड़ी बात नहीं है। In fact different different styles की बिकनी ऐसे ही मिल जाती हैं जिसमें आज की एक्ट्रेसेस कमाल ढाती हैं। पर अगर बात करें सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ की, तब के लिए तो बवाल थी ये बिकनी। अगर आपने सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ की एक्ट्रेसेस का बिकनी लुक देख लिया तो आप भी बोल उठेंगे कि आज के दौर की एक्ट्रेसेस को वो मात दे सकती हैं। तो सबसे पहले मात देने आ रही हैं Nutan. इन्होंने नाइनटीन सेवेंटी में फिल्म यादगार में स्विम सूट पहना था जिसमें उनके हीरो थे मनोज कुमार। इस लुक पर काफ़ी बज़ क्रिएट हुआ था। वहीं दूसरी नंबर पे हैं डिम्पल कपाड़िया, जिन्होंने अपने पहले ही फिल्म बॉबी में बिकनी पहनकर सबके होश उड़ा दिए थे। तो वो सिर्फ सत्रह साल की थी और ऋषि कपूर के ऑपोजिट उन्हें कास्ट किया गया था। डिम्पल ने इसके बाद भी कई फिल्मों में बिकनी लुक्स दिए हैं। डिम्पल हमेशा ही अपने बिंदास अंदाज के लिए जानी जाती रही हैं। मंदाकिनी इनके नाम में ही मदहोश करने वाली बात है। वैसे इनके लुक्स को देख के कोई भी दीवाना हो जाता है। फिल्म राम तेरी गंगा मैली में सिर्फ सफ़ेद साड़ी पहने पर्वत पर डांस करके ही मंदाकिनी ने बता दिया कि वो कितनी हॉट हैं। इन्होंने भी कई फिल्मों में बिकनी सीन्स दिए हैं। मुमताज भी कहाँ पीछे थी इन गॉर्जियस डीवास से। फिरोज खान की फिल्म अपराध में बिकनी सीन किया था। हालांकि पहले वो खुद हिचकिचा रही थी, लेकिन इनके इस लुक ने तहलका मचा दिया था। Sharmila टैगोर उन एक्ट्रेसेस में से हैं जो एक दौर की शुरुआत करती हैं। bollywood में बिकनी एरा की शुरुआत Sharmila ने ही की थी। Sharmila ने फिल्म फेयर मैगजीन कवर के लिए बिकनी में फोटोशूट करवाया था, जिसके बाद film an evening in Paris के लिए Sharmila ने स्विम सूट पहना था। Sharmila का ये कदम उस दौर में बेहद ही क्रांतिकारी माना जाता है। जीनत अमान अपने दौर की सबसे बोल्ड एक्ट्रेसेस में से एक थी। जीनत पहली भारतीय थी जिन्होंने मिस एशिया पैसिफिक का टाइटल जीता था। जीनत कई फिल्मों में और मैगजीन्स में फोटोशूट के लिए बिकनी पहन चुकी थी। जीनत ऐसी एक्ट्रेस रही हैं जिनकी फिल्मों के चॉइस भी काफ़ी अलग थे। नीतू कपूर भी बोल्ड सीन्स देने में कहाँ पीछे थी। यंग एज से ही फिल्मों में काम करने वाली नीतू ने पहली बार नाइनटीन सेवेंटी वन में फिल्म जिंदा दिल के लिए बिकनी पहनी थी। उसके बाद भी उन्हें कई फिल्मों में टू पीस में देखा गया। हेलन अपने ज़माने की कैबरे क्वीन कहलाती थी। Actress कितनी बोल्ड रही ये तो हम सभी जानते हैं। हेलन ने अपने करियर में सबसे ज़्यादा बिंदास और बोल्ड ड्रेसेस पहने हैं। हेलन ने कई फिल्मों में आइटम सॉन्ग्स किए हैं जिनमें वो काफ़ी बिकनी लुक्स में नजर आई। बाकी खबरों के लिए आप हमारे website W W W dot the J B T dot com को लॉगिन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए janbhawanatimes. नमस्कार।